Hello everyone, welcome back to Sudhirtutorials। कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सभी के सामने आया हूं एक नया चैप्टर, मैथ्स का नया चैप्टर लेकर के, और उस चैप्टर का नाम है थ्री डी ज्योमेट्री, जो कि इस बार आपके टर्म टू में भी शामिल है। टर्म टू में भी आपका ये जो थ्री डी ज्योमेट्री है वो आना है। तो आज हम थ्री डी ज्योमेट्री करने वाले हैं। थ्री डी, यहाँ डी का मतलब है डायमेंशन, यानी कि थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री। ये ज़्यादा चेंज नहीं है इसमें कुछ, <clears throat> ये एग्जैक्टली वैसा ही है जैसा आपने टेंथ में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री करी थी, सेम वैसा है। सिर्फ वहाँ पे हम टू डायमेंशनल की बात करते थे और यहाँ पे हमने थ्री डायमेंशनल की बात करनी है, बस इतना सा फ़र्क है और ज़्यादा कुछ नहीं है। तो वहाँ पे हमारे पास डिस्टेंस फार्मूला होता था x two minus x one का square plus y two minus y one का स्क्वायर अंडर रूट में, और यहाँ पे हमारे पास है under root x two minus x one का square y two minus y one का square plus z two minus z one का स्क्वायर। सिर्फ जेड एक्सिस इसमें ऐड हो गई है, बाकी कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सिर्फ इतना सा ही चेंज है इस चैप्टर में। और बहुत ही इजी चैप्टर, बेहद इजी चैप्टर है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है मैथ में, इसे इजी, बहुत इजी है। तो चलिए हम इसकी स्टार्टिंग करते हैं इस नए चैप्टर की। ओके, तो आइए आप लोग अपनी कॉपीज़ पे, मैं भी अपनी कॉपी पे आता हूँ। तो लेट्स सी।
तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। चैप्टर है introduction to three D geometry. सबसे पहले अपने पास यहाँ पे एक फार्मूला यूज होने वाला है, डिस्टेंस फार्मूला, जो मैंने लिख दिया हुआ है, under root x two minus x one का square plus y two minus y one का square plus z two minus plus z one का स्क्वायर। सॉरी मैंने गलत कर दिया, z two minus z one का स्क्वायर आएगा यहाँ पे, z two minus z one का स्क्वायर, फिर से कह रहा हूँ z two minus z one का स्क्वायर। मान लो अपने पास दो पॉइंट्स हैं, दिस एंड दिस, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालना है, तो हमने ये फॉर्मूला यूज़ करना है यहाँ पर। तो देखिए अपने पास सबसे पहले है अपना, पहले ही आपको आप क्वेश्चन दिख रहा होगा इसमें स्क्रीन पे, find distance between the points two comma three comma five and four comma three comma one. तो इसके बीच का हमने डिस्टेंस निकालना है। मान लेते हैं ये हमारे पास टू थ्री और फाइव है और ये फोर थ्री और वन है। This is four three and one. मैं साफ लिखता हूँ यहाँ पे four comma three comma one ये है, ठीक है। तो हमने two comma three comma five और फोर कॉमा थ्री कॉमा वन के बीच का डिस्टेंस निकालना है, यानी कि कितनी दूर पे है। तो उसके लिए हम क्या यूज़ करेंगे, इसको ए और बी नाम दिया है, तो यहाँ पे लिखेंगे distance A B is equals to under root, पहले फॉर्मूला लिखते हैं x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे इसका डिस्टेंस निकालने के लिए। तो देखिए यहाँ पे एक्स टू जो है क्या है, इसको हम एक्स, इसको लेट कर लेते हैं X one Y one Z one, इसको X two Y two Z two let कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पे पहले एक्स टू क्या है अपने पास, एक्स टू यहाँ पे देखो एक्स टू इज़ फोर, तो यहाँ पे four minus X one is two, तो टू का whole square plus Y two is three, तो three minus Y one is three, it is also three, तो थ्री माइनस थ्री का square plus Z two is one minus Z two Z one, sorry Z one is five, तो फाइव का होल स्क्वायर। इसको अप्लाई करेंगे अगर हम तो ये बनेगा हमारे पास क्या, फोर माइनस टू यानी कि टू का square plus three minus three यानी कि ज़ीरो का स्क्वायर प्लस ज़ीरो का स्क्वायर प्लस यहाँ पे one minus five minus four का स्क्वायर। तो ये हमारे पास वैल्यूज आ जाएंगी टू टू का फोर, ज़ीरो का ज़ीरो ही होता है, प्लस माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन आता है, यानी कि ये आ जाएगा अंडर रूट ट्वेंटी। इसको अगर आप लोग सॉल्व करो अंडर रूट ट्वेंटी को तो ये इसका एलसीएम निकालेंगे अगर आप लोग तो ये मे बी ये बन जाएगा आपका इसका। अगर आप एलसीएम निकालते हैं तो, या एलसीएम रहने तो इतना ही लिख दो, साथ में यूनिट ज़रूर लिख देना, क्योंकि अगर कोई सेंटीमीटर मीटर वगैरह नहीं दिया है तो वहाँ पे हम यूनिट्स लिखते हैं। तो यहाँ पे अंडर रूट ट्वेंटी यूनिट्स इसका क्या आ गया, डिस्टेंस आ गया, ठीक है। तो इस तरह से हमने डिस्टेंस निकालना है। एक और करके दिखाता हूँ। Same find distance between the points, यहाँ पे अपने पास पॉइंट्स हैं minus three comma seven comma two and two comma four comma one, two comma four comma minus one. तो फिर से हमने इसका क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालना है। तो देखिए डिस्टेंस निकालने के लिए सबसे पहले हमने क्या लिखना है, फार्मूला डिस्टेंस ए बी मान लेते हैं फिर से। तो its formula is X two minus X one का whole square plus Y two minus Y one का whole square plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर। इसको अप्लाई करना है, फिल कर दो जो जो पता है। इसको X one Y one Z one let करते हैं, इसको X two Y two Z two let किया, ठीक है। अभी देखो हमारे पास एक्स टू क्या है, it is two minus X one is minus three, यानी माइनस माइनस प्लस का थ्री का square plus four minus seven का square plus Z two is minus one और माइनस टू, यानी कि माइनस वन माइनस करना है माइनस टू का होल स्क्वायर। तो इसकी वैल्यू क्या आएगी हमारे पास, देखो टू प्लस थ्री इज यानी कि फाइव का square plus four minus seven यानी कि ये कितना हो जाएगा माइनस थ्री का square plus माइनस माइनस तो प्लस होता है, हमें पता है, तो माइनस थ्री का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा अपने पास फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, यानी कि ये आ गया twenty five plus five minus three का स्क्वायर यानी कि positive nine plus minus three का स्क्वायर यानी कि पॉजिटिव नाइन, तो ये क्या हो जाएगा अपने पास ट्वेंटी फाइव और एटीन कितने होते हैं थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और वो फोर्टी थ्री हो गया, यानी कि under root forty three units इसका डिस्टेंस आ गया। होप that आप लोग को समझ आ गया होगा। अगर आप लोग को नहीं समझ आया तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना, मैं दोबारा से समझाने की कोशिश करूँगा या फिर आपके डाउट्स जो भी होंगे उनको सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे बुक्स, बुक में आप लोग पास फोर क्वेश्चंस हैं डिस्टेंस निकालने के लिए, बाकी के दो जो आप लोग को होमवर्क दे रहा हूँ ये लीजिए। तीसरा है, इसके पॉइंट्स है minus one comma three comma minus four and one comma minus three comma four. ये टू मार्क में क्वेश्चन आ सकता है आप लोग के प्री बोर्ड या बोर्ड में, टू मार्क का क्वेश्चन, ठीक है। तो अगले एक ये हो गया, एक है two comma minus one comma three and minus two comma one comma three. ये दो क्वेश्चन आप लोग को मैं दे रहा हूँ घर से, यानी कि होमवर्क करने के लिए, आप लोग इनको खुद सॉल्व करना। आगे अपने पास में शो दैट द पॉइंट्स, अभी पॉइंट्स क्या क्या हैं देखो, show that the points minus two comma three comma five, minus two comma three comma five, और दूसरा है one comma two comma three, one comma two comma three and third vertices are seven comma zero comma minus one. ये पॉइंट्स है अपने पास। Show that the points are collinear, बताना है कि क्या ये कॉलिनियर है या नहीं। तो देखिए इसमें हमने बताना है, तो देखो अपने पास ये अगला क्वेश्चन है, show that the points minus two comma three comma five and one comma two comma three and seven comma zero comma one are collinear. हमने बताना है कि क्या ये पॉइंट्स कॉलिनियर हैं या नहीं। तो देखो कॉलिनियर शब्द का मतलब क्या होता है कि जब तीनों ही पॉइंट एक ही लाइन में पड़े और यानी कि इनका एरिया क्या हो जाए, जीरो हो जाए, तब ये पॉइंट्स जो होते हैं ये कॉलिनियर हो जाते हैं। क्या? जब तीनों पॉइंट एक ही लाइन में पड़े, ठीक है, तीनों पॉइंट सपोज ये देखो मैं इधर करके दिखाता हूँ, तो मान लो ये तीन पॉइंट है इसमें, ये ए, ये बी और ये सी, ये तीन पॉइंट है और ये तीनों आपको दिख रहा है अच्छी तरह से कि एक ही लाइन पे हैं। तो इसको लिखते हैं जरा, ये मान लेते हैं हमारा माइनस टू थ्री और ये फाइव है, ठीक है, ये है अपना one two three, one comma two comma three, और ये है अपना seven comma zero comma minus one. ये तीन पॉइंट है अपने पास। ओके, अब ये तीनों पॉइंट आपको दिख रहा है एक ही लाइन पे, और इन, आपको ये भी दिख रहा है कि इनका एरिया जो है वो क्या है, जीरो है। तो ये हमने बताना है कि क्या ये कॉलिनियर है या फिर नहीं। तो देखो निकालते हैं कि क्या ये कॉलिनियर है या नहीं। इसके लिए हमें बहुत ही दो मेथड है इसको करने के, या तो इसका हम एरिया निकाल के दिखा दें और या तो हम इनका डिस्टेंस निकाल के दिखा दें। तो चलो पहले मैं डिस्टेंस वाला आप लोग को बता रहा हूँ। देखो सॉल्यूशन यहाँ पे पहले हमने डिस्टेंस फाइंड करना है ए और बी के बीच का। तो क्या करते हैं, डिस्टेंस ए बी निकालेंगे पहले। फॉर्मूला में एक बार x two minus x one का square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। आपको अच्छे से पता है ये क्या है, हमारा डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला है। अभी डिस्टेंस निकालने का फॉर्मूला लिख लिया। अब आगे हम देखो क्या करेंगे। अब इसको पुट करो, वैल्यूज पुट करो जरा। देखो एक्स टू अपने पास वन है, ओके, तो ये वन लिख दिया, माइनस एक्स वन क्या है, माइनस टू, यानी कि माइनस माइनस प्लस का टू का होल स्क्वायर प्लस आगे two minus three, two minus three यानी y two minus y one का स्क्वायर प्लस ये देखो थ्री माइनस फाइव यानी कि थ्री माइनस फाइव का square, z two minus z one का स्क्वायर। ओके, तो ये देखो ये क्या बन जाएगा, वन प्लस टू थ्री होता है, तो यानी कि यहाँ क्या लिखें, थ्री का square plus three, two minus three minus one का square plus three minus five यानी कि माइनस टू का होल स्क्वायर, ये बनेगा। ठीक है, अभी देखो थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, माइनस वन का स्क्वायर वन होता है और माइनस टू का स्क्वायर फोर होता है। ओके, नाइन और वन यानी कि अंडर रूट क्या आ गया, ये under root fourteen units answer आ गया। Okay, it is under root fourteen units. अब अपने पास ए बी निकला है, अब निकालो डिस्टेंस बी सी निकालो इन इस और इस पॉइंट के बीच का। ठीक है, इस और इस पॉइंट के, ये हमने माना था x one y one z one, ये x two y two z two. ठीक है, अब इस केस के लिए हम मान लेते हैं इसको x one y one z one मान लेते हैं, ये x two y two z two मान लेते हैं। ठीक है, जब हमने बी सी के बीच का डिस्टेंस निकालना है तो इसके लिए भी हम क्या करेंगे, देखो ये दिख रहा होगा ये एक्स वन है, तो हमारे पास यहाँ पे डिस्टेंस बी सी निकाले, मैं फॉर्मूला बार बार नहीं लिखूंगा, तो ये लिखता हूँ सेवन माइनस वन हो जाएगा, एक्स टू माइनस वन यानी कि सेवन माइनस वन का square plus zero minus two का whole square plus माइनस वन और माइनस थ्री का होल स्क्वायर। तो ये लो minus one comma sorry minus one minus three का होल स्क्वायर। तो ये क्या बन जाएगा, देखो सेवन माइनस वन यानी कि सिक्स का square plus zero minus two यानी माइनस टू का square plus minus one minus three minus four का स्क्वायर। देखो वैल्यू क्या आएगी, सिक्स सिक्स का thirty six plus minus two का स्क्वायर क्या होगा, plus positive four plus minus four का स्क्वायर सिक्सटीन, यानी कि ये बनेगा under root fifty six units. तो अगर इसके आप लोग फैक्टर निकालें फिफ्टी सिक्स के, तो आप लोग इसको क्या लिख सकते हो, it will become two under root fourteen units. ठीक है, अंडर रूट फिफ्टी सिक्स को आप क्या लिख सकते हो, अंडर रूट फोर्टीन यूनिट्स। आगे अपने पास अब निकालना है हमने क्या, डिस्टेंस बी सी निकाला है। अब हम सी और ए के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे। क्या, सी और ए के बीच का डिस्टेंस निकालेंगे, डिस्टेंस सी ए या A C, both are the same thing. तो सी ए का जब डिस्टेंस आप लोग निकालेंगे तो देखो इसके लिए अब हम ये वाला हमारा X one Y one, sorry X two Y two Z two हो जाएगा, ये X one Y one Z one हो जाएगा। ठीक है, तो ये, ये हमारा X one, X two Y two Z two हो जाएगा, इस इन दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालने के लिए। तो देखो सेवन माइनस माइनस टू यानी कि सेवन माइनस माइनस टू का square plus zero minus three का whole square plus minus one minus five का होल स्क्वायर, यानी कि ये क्या बनने वाला है, देखो seven minus plus seven minus minus और माइनस प्लस हो जाएगा तो सेवन प्लस टू यानी कि सेवन प्लस टू कितने हो गए, नाइन का स्क्वायर प्लस ये zero minus three minus three का square plus minus one minus five minus six का स्क्वायर। इसको यूज करो जरा, तो नाइन नाइन का एटी वन माइनस थ्री और ये कितना हो जाएगा माइनस थ्री पॉजिटिव नाइन और ये माइनस सिक्स का स्क्वायर यानी कि थर्टी सिक्स। तो ये हमारे पास बन जाएगा क्या, अगर ये हो जाएगा eighty one ninety ninety one twenty six हो जाएगा, यानी कि ये बन गया वन ट्वेंटी सिक्स यूनिट्स। इसके भी सेम फैक्टर अगर आप लोग निकालें तो ये बन जाएगा three under root fourteen units. Okay, it will become three under root fourteen units. तो आगे अपने पास अब यहाँ पे देखो कॉलिनियर निकालना है हमने ना, तो देखो मैंने क्या कहा था कि तीनों एक ही लाइन में आए तो या एरिया वाले फॉर्मूला से ये इस मेथड से। अब हमने डिस्टेंस निकाला है तो इन किन्हीं दो पॉइंट्स को ऐड करके अगर तीसरा आ रहा है, यानी कि मान लो A plus B equal to C आ रहा है, या फिर सी प्लस बी करके ए आ रहा है, या फिर बी प्लस ए कर, या फिर बी प्लस सी करके, नहीं ये तो हो गया, ए प्लस सी करके अगर बी आ रहा है, ऐसा कुछ हो रहा है तो ये कॉलिनियर है। देखो मान लो इन दो लाइंस को हम अगर किसी को भी दो दो पॉइंट्स को अगर ऐड करते हैं, ऐड करते हैं तो हमारे पास तीसरे के बराबर आना चाहिए। ठीक है, तो मान लो हम देखो इसमें, मान लो इसमें हम करते हैं B C plus ये बी सी यानी कि ये बी सी, ये बी सी और ये ए बी, बी सी और ए बी, इन दोनों को ऐड करो, इसका आंसर रूट फोर्टीन, इसका टू फोर्टीन। तो B C plus A B अगर करते हो तो ये किसके इक्वल आना चाहिए, सी ए के। तो अब यहाँ पे देखो बी सी कितना है, ये रहा बी सी अपना under, uh, two under root fourteen, तो ये two under root fourteen plus अब ए सी कितना है, ए सी ए बी ये रहा, इसका आंसर है रूट फोर्टीन, यानी कि root fourteen equals to two root fourteen और root fourteen, it will become three root fourteen, जो कि किसके इक्वल है, तीसरी साइड सी ए के। तो hence yes these points are collinear. Most important question आ सकता है ये एग्जाम में। ओके, तो होप दैट समझ आ गया होगा ये। आगे चलते हैं, आगे बढ़ते हैं। Verify that the vertice, verify that the vertices, नीचे वर्टिसेस दी हुई हैं इसमें, ये देखो मैं बुक में दिखाता हूँ आप लोग को, इधर देखो ये रहा। वेरीफाई द फॉलोइंग वर्टिसेस, ये तीन वर्टिसेस दी हुई हैं, are vertices of an isosceles triangle. कह रहा है कि प्रूव करो या दिखाओ, वेरीफाई करो कि ये जो वर्टिसेस हैं ये आइसोसेलेस ट्राइंगल की वर्टिसेस हैं। तो देखो इसको अब हम करके दिखाते हैं कैसे करना है। तीसरा क्वेश्चन है verify that, verify that zero comma seven comma minus ten, one comma six comma minus six and four comma nine comma minus six are vertices of an isosceles triangle. तो इसमें भी कुछ नहीं है, it is also the easiest sum. क्या करना है अब वो देखिए, बस बहुत इजी है, टेंशन नहीं करो किसी चीज़ की, सब इजी है, कुछ भी नहीं है। देखना कैसे करना है। इन ती, ये तीन पॉइंट्स दिए हैं। सबसे पहले बस यही कहूँगा कि पहले इन तीनों पॉइंट्स का आप लोग एरिया निकाल, डिस्टेंस निकालो, ठीक है। सबसे पहले इन तीनों पॉइंट्स का डिस्टेंस निकाल लो। तो देखो डिस्टेंस कैसे निकालना है। Suppose this is A, this is B and this is C, okay. तो हम पहले ए बी निकालते हैं, डिस्टेंस ए बी। अब मैं फॉर्मूला बार बार नहीं लिख रहा, तो ए बी का अगर डिस्टेंस निकालना तो ये हमारा X two X, X two, sorry X two ये हो गया, हाँ X two Y two Z two, ये X one Y one Z one, okay. तो ये देखो वन माइनस जीरो का whole square plus six minus seven का whole square plus minus six और माइनस टेन, यानी कि माइनस माइनस प्लस का टेन का होल स्क्वायर। तो इसकी वैल्यू देखो कितनी आ रही है, It will become one का स्क्वायर प्लस माइनस वन का स्क्वायर प्लस, और ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा यानी कि पॉजिटिव फोर का स्क्वायर। तो ये देखो कितना आ रहा है, one plus one plus sixteen, यानी कि ये कितना हो जाएगा अंडर रूट एटीन, जिसको हम लिख सकते हैं थ्री रूट टू यूनिट्स, इतना आ रहा है, ठीक है। अभी हम निकालेंगे डिस्टेंस बीसी निकालेंगे, डिस्टेंस बीसी। देखो डिस्टेंस बीसी कैसे निकालना है, ये हमारा सी ये बी, यानी कि X two Y two Z two, ये X one Y one Z one मान लेते हैं। तो फोर माइनस वन का square plus nine minus six का square plus minus six minus minus six, तो यानी कि प्लस का सिक्स का स्क्वायर, तो इट विल बिकम, देखो फोर माइनस वन यानी थ्री का square plus nine minus six three का स्क्वायर प्लस माइनस सिक्स यानी जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा अपने पास, इट विल बिकम जीरो का स्क्वायर। तो देखो कितना आ रहा है, three three jar nine plus three three jar nine plus zero, यानी कि अंडर रूट एटीन। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, it is also three under root two units. अब, अब हमने निकालना है सी और ए के बीच का डिस्टेंस। तो डिस्टेंस सी ए अगर निकालना है तो इसको देखो, डिस्टेंस सी ए निकालना है अगर, तो इसको हम मानते हैं X two Y two Z two, ये X one Y one Z one. देखो फोर माइनस जीरो का square plus nine minus seven का स्क्वायर प्लस माइनस सिक्स और माइनस टेन यानी प्लस का ten, minus minus plus minus ten का होल स्क्वायर। देखो फोर माइनस जीरो फोर का square plus nine minus seven two का square plus minus six plus ten यानी फोर का स्क्वायर। तो ये कितना हो जाएगा four four sixteen, two two का four plus four four sixteen, यानी कि ये कितना हो जाएगा thirty thirty six, under root thirty six unit आ रहा है। तो अंडर रूट थर्टी सिक्स को आप क्या लिखोगे, सिक्स यूनिट्स। अभी देखो आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, सबको पता है कि आइसोसेलेस ट्रायंगल की जो दो साइड्स होती हैं वो सेम होती हैं। आइसोसेलेस ट्रायंगल की दो साइड्स सेम होती हैं, यानी कि दो साइड्स के बीच का डिस्टेंस सेम हो गया। ये देखो ये अपनी एक आइसोसेलेस ट्रायंगल होगी, ये इसमें ये साइड कितनी है थ्री रूट टू है, ये कितनी है थ्री रूट टू है, ये सिक्स, सिक्स यूनिट है, ठीक है। यानी कि दो साइडें सेम है, तीसरी अलग है। और आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, दो साइडें सेम होती हैं। तो here B C is equal to A B and as we know two sides of isosceles triangle are always equal, hence these are vertices of isosceles triangle. Hope that clear होगा, ठीक है। तो ये, हाँ, ये वर्टिसेस हैं आइसोसेलेस ट्रायंगल की, हमने प्रूव करके दिखा दिया। ओके, अभी अपने पास अगला क्वेश्चन है, देखो इसी के सब पार्ट है, इसी वाले का सब पार्ट है। देखो क्या है, verify that these two point, uh, these three points are vertices of right angle triangle. क्या राइट एंगल ट्रायंगल की वर्टिसेस हैं या नहीं? तो देखो ये भी प्रूव कर देंगे, कोई बात नहीं, इसको भी, इसमें क्या है, देखो कैसे करना है। तो लेट्स सी, इसी का सब part, prove that zero comma seven comma ten minus one comma six comma six and minus four comma nine comma six are vertices of right angled triangle. Prove करना है कि ये जो वर्टिसेस हैं राइट एंगल ट्रायंगल की हैं या नहीं। सब सेम पहले वाला ही, तीनों के बीच का डिस्टेंस निकाल लो, इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, इसको सी मान लो। सॉल्यूशन, पहले हम ए बी निकालते हैं, तो ए बी डिस्टेंस निकालेंगे अगर, फॉर्मूला मैं फिर से नहीं लिख रहा हूँ, तो ये X two Y two Z, Z two, ये X one Y one Z one. तो देखो माइनस वन माइनस जीरो का square plus six minus seven का square plus six minus ten का स्क्वायर। ओके करो जरा, माइनस वन का स्क्वायर माइनस वन, अ, सिक्स का, यहाँ भी minus one, six minus ten यानी माइनस फोर का स्क्वायर। तो ये कितना आ जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर वन होता है, माइनस वन का स्क्वायर वन होता है और माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, यानी कि ये कितना आ गया अंडर रूट एटीन आ गया, जिसको आप लिख सकते हैं थ्री अंडर रूट टू। अच्छा आप लोगों को पता लग रहा है ना three under root two unit कैसे आ रहा है, अंडर रूट एटीन है, एटीन के फैक्टर कितने थे, टू नाइन का एटीन, थ्री थ्री का थ्री वन का, यानी कि थ्री थ्री का थ्री थ्री में से एक थ्री आ गया बाहर, अंडर टू बचा तो under root two, three under root two, two unit ये बन गया आपका three under root two unit. ठीक है, इस तरह से आया। इसी तरह से अब ए बी निकला, अब बी सी निकालो, बी सी डिस्टेंस, जब बी सी डिस्टेंस निकालोगे तो ये क्या हो जाएगा, अब देखो ये X two Y two Z two, ये X one Y one Z one हो गया। अब माइनस फोर माइनस वन का स्क्वायर यानी माइनस फोर और minus one, minus four minus minus one, तो माइनस वन प्लस का वन यानी माइनस फोर प्लस वन का square plus nine minus six का स्क्वायर प्लस सिक्स माइनस सिक्स का स्क्वायर। तो ये देखो कितना आ गया, माइनस फोर और प्लस वन यानी माइनस थ्री का square plus nine minus six three का square plus six minus six zero का स्क्वायर, ये आएगा आपका थ्री थ्री का नाइन, थ्री थ्री का नाइन प्लस जीरो, यानी कि ये भी आ गया अंडर रूट एटीन। इसको भी लिखो three under root two units.
अभी निकालो distance C A, distance C A, C A का जब डिस्टेंस निकालना है तो देखो ये और ये x two y two z two x one y one z one, तो माइनस फोर माइनस जीरो का square plus nine minus seven का स्क्वायर प्लस ये वाला सिक्स माइनस टेन का स्क्वायर। देखो जरा क्या आ रहा है, माइनस फोर का स्क्वायर कितना होगा और यहाँ पे नाइन माइनस सेवन थ्री का square plus six minus ten minus four का स्क्वायर। ये देखो फोर फोर का सिक्सटीन प्लस थ्री थ्री का नाइन प्लस सिक्सटीन, तो ये कितना हो गया sixteen six thirty two, thirty two और नाइन फोर्टी वन। यहाँ पे कुछ गड़बड़ हो गई लगता है, सॉरी यहाँ पे नाइन माइनस सेवन जो है टू होना चाहिए तभी गड़बड़ हुई। नाइन माइनस सेवन इज टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर इज फोर, यानी कि सिक्स सिक्स का sixteen sixteen thirty two, thirty two और ये कितने हो गए थर्टी सिक्स, यानी कि सिक्स यूनिट आ गया। अब कह रहा है कि प्रूव करना है इसको क्या कि ये राइट एंगल ट्रायंगल की वर्टिसेस हैं या नहीं। तो आप लोग को अच्छी तरह से पता है कि in right angled triangle A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर क्या होता है, सी ए का स्क्वायर, जो कि क्या है पाइथागोरस। पाइथागोरस थ्योरम तो पढ़ी होगी सबने। तो ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर क्या होता है, सी ए का स्क्वायर। तो इसको पुट करो, अगर आता है तो ठीक है भाई, है नहीं तो नहीं है। ए बी अपने पास थ्री रूट टू का स्क्वायर है प्लस बी सी अपने पास थ्री रूट टू का स्क्वायर है, it is equal to six का स्क्वायर। तो देखो थ्री थ्री ज़ा nine, under root two under root two हो जाएगा, नाइन इंटू टू क्या हो गया एटीन, प्लस थ्री थ्री का nine under root two under root two हो जाएगा, यानी कि eighteen into into eighteen equal to six six का थर्टी सिक्स, यानी कि eighteen plus eighteen equal to thirty six, eighteen और eighteen thirty six equal to तो थर्टी सिक्स। तो यस, अब देखो दोनों साइड बराबर आ गई ना, तो yes these are vertices of right angled triangle. Okay, इतना आसान आसान है बताओ, है ना, बताओ क्या, क्या बच्चों वाला यार, बच्चों वाला काम कर रहे हैं आप लोग, है ना। आगे देखो तीसरा अपने पास है कि prove that, prove that the vertices given here, एक मिनट मैं दिखाता हूँ, बुक दिखा देता हूँ। Verify the following vertices, this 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 are vertices of parallelogram. हमने दिखाना है कि क्या ये पैरेललोग्राम की वर्टिसेस हैं या फिर नहीं। तो चलो हम इसको करते हैं, देखो कैसे करेंगे। अभी अपने पास है क्या वर्टिसेस हैं, verify that, verify that minus one comma two comma one और है क्या one comma minus two comma five, one comma minus two comma five and, and क्या है Four comma minus seven comma eight, four comma minus seven comma eight, एक और वर्टिस है ना पैरेललोग्राम में चार होगी, एक और है क्या, two comma minus three comma four, two comma minus three comma four are vertices of parallelogram. Parallelogram है ये, शॉर्ट में लिख रहा हूँ, ठीक है। तो verify that minus one two comma one, one comma minus two comma five, four comma minus seven comma eight and two comma minus three comma four are vertices of parallelogram. तो देखो जरा, इसमें भी कुछ नहीं है बस यार, इसमें ना आप लोगों ने सभी में बस डिस्टेंस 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 निकालते जाओ, सब हो जाएगा। तो चलो पहले हम इसमें ए बी के बीच, अब आप लोग वैसे जानते होंगे पैरेललोग्राम में क्या होता है कि दो साइड्स के बीच का ए और ये इक्वल होगी, ये और ये इक्वल होगी, ये दोनों साइडें इक्वल होंगी, ये दोनों साइडें इक्वल होती हैं, ये होता है पैरेललोग्राम में, है ना। तो वही हमने इसका डिस्टेंस, इसका डिस्टेंस, इसका, इसका, सबका डिस्टेंस निकालो पहले, फिर बात करते हैं। चलो अच्छा, तो चलो इसको जब लिख ही दिया तो लिख देता हूँ ए बी सी और डी, ये है ना, ए बी सी डी ये है। इसका मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये डी है। तो चलो पहले ए बी का डिस्टेंस निकालते हैं। तो डिस्टेंस ए बी निकालो जरा, डिस्टेंस ए बी क्या हो जाएगा, ये X two Y two Z two X one Y one Z one, ठीक है। तो देखो वन वन माइनस वन है तो ये क्या हो जाएगा, one plus one minus one minus one minus one है तो one minus minus plus one, तो प्लस वन का square plus minus two minus two का स्क्वायर, क्योंकि minus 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 plus two का square plus five minus one का स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा minus one plus one one two का स्क्वायर प्लस टू टू कितना हो गया माइनस फोर का स्क्वायर प्लस फाइव माइनस वन यानी कि फोर का स्क्वायर। तो ये हो जाएगा आपको कितना, टू टू का फोर प्लस फोर फोर सिक्स, तो ये हो गया टू का स्क्वायर प्लस माइनस फोर का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, यानी कि टू का square four plus minus four का स्क्वायर इज सिक्सटीन प्लस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो sixteen sixteen thirty two thirty two और फोर थर्टी सिक्स, यानी थर्टी टू का अंडर रूट हमें पता सिक्स होता है। यानी हमारे पास ए बी आ गया है थर्टी सिक्स। अभी हम निकालेंगे क्या, बी सी, यानी कि ये और ये, तो ये X two Y two Z two X one Y one Z one. तो चलो अभी निकालते हैं क्या, B C, distance B C निकालना है। तो बी सी को निकालने के लिए फार्मूला फिर नहीं लिखूंगा मैं, डायरेक्ट, यानी कि ये होगा क्या अपने पास, ये हो जाएगा फोर माइनस वन का square plus minus seven minus minus two, यानी माइनस माइनस प्लस का टू का square plus eight minus five का स्क्वायर। ये कितना होगा आप देखो, four minus one is three का स्क्वायर प्लस माइनस सेवन और प्लस टू यानी कि माइनस फाइव का square plus eight minus five यानी कि थ्री का स्क्वायर। तो ये कितना हो गया अपना, थ्री थ्री ज़ार नाइन माइनस फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव होता है पॉजिटिव, प्लस थ्री का स्क्वायर इज नाइन, तो ये कितना हो गया नाइन नाइन एटी एटीन और ट्वेंटी फाइव यानी कि ये हो गया कितना forty three, under root forty three हो गया ये। इसको लिखो under root forty three units.
अब ए बी हो गया इन दोनों के बीच का, बी सी भी हो गया, अब सी डी निकालो। तो डिस्टेंस क्या निकालेंगे, सी डी। तो सी डी निकालने के लिए देखो कैसे करना। अब सी डी के लिए ये x two y two z two x one y one z one, यानी कि टू माइनस फोर का स्क्वायर, टू माइनस फोर का square plus minus three plus minus seven, यानी minus three minus minus seven, minus minus फिर से प्लस हो जाएगा, इसका स्क्वायर प्लस फोर माइनस एट का स्क्वायर, ये लो इसका स्क्वायर करो, टू माइनस फोर यानी माइनस टू का square plus minus three plus seven यानी फोर का पॉजिटिव फोर का स्क्वायर, और यहाँ पे क्या आएगा फोर माइनस एट यानी माइनस फोर का स्क्वायर। देखो क्या आ रहा है, टू टू ज़ार फोर प्लस फोर फोर का सिक्सटीन प्लस फोर फोर का सिक्सटीन, यानी कि ये भी कितना आ गया under root thirty six which is equal to six units. Okay, अब निकालो डिस्टेंस सी डी भी हो गया, अब निकालो डी ए रह गया, तो डिस्टेंस डी ए निकालो जरा, x two y two z two x one y one z one, तो टू माइनस माइनस वन, तो टू माइनस माइनस वन है तो प्लस वन का स्क्वायर प्लस, अभी उसके बाद क्या आएगा माइनस थ्री माइनस टू, तो minus three minus minus two का, माइनस थ्री माइनस टू का स्क्वायर प्लस यहाँ पे क्या आएगा फोर माइनस वन का स्क्वायर, फोर माइनस वन का स्क्वायर, ये क्या हो जाएगा टू प्लस वन यानी कि थ्री का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री और माइनस टू, यानी ये क्या हो जाएगा फाइव, माइनस फाइव का square plus four minus one यानी कि थ्री का स्क्वायर। तो ये कितना आ रहा है देखो, थ्री का square is nine plus minus five का स्क्वायर यानी कि ट्वेंटी फाइव प्लस थ्री का स्क्वायर इज नाइन, ये कितना हो गया nine nine jar eighteen, sorry nine nine eighteen, eighteen और ट्वेंटी फाइव कितना हो गया, ये हो गया अंडर रूट फोर्टी थ्री, तो under root forty three units ये भी आ गया। ओके, अब यहाँ पे आप लोगों को देख, देख रहे होगे आप लोग कि यहाँ पे देखो ए बी और कौन सा सी डी, ए बी इक्वल है सी डी के और डी ए इक्वल है बी सी के, यानी कि बी सी इक्वल है किसके, सी डी के, sorry B C is equal to D A. तो अभी मैं बता के रहा था कि दो साइड जो होती हैं पैरेललोग्राम की वो इक्वल होती हैं, तो hence these are vertices of parallelogram, हो गया प्रूफ, बस इतना सा काम था, बस हो गया। चलो आगे चलते हैं, फिर <clears throat> अगले क्वेश्चन पे चलते हैं हम लोग। उससे पहले मैं क्वेश्चन दिखा दूं आप लोगों को। तो देखो ये है अपना question, find the equation of the set of points which are equidistance from the points this and this. Equation पता करो सेट, ये पॉइंट्स के सेट का जो कि इक्विडिस्टेंस है इन दोनों पॉइंट से। कहने का मतलब ये जरा मैं समझाता हूँ, फिर आप लोगों को समझ लगेगा। फिलहाल के लिए क्वेश्चन देख लो। तो देखो अभी हम करते हैं इसको, देखो जी बहुत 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 इजी क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट भी कह सकते हैं इसको भी। तो देखो भाई ये फोर्थ क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। तो find equation of set, find Equation of set of points. अभी पॉइंट्स हैं कौन कौन से उनको देखो जरा। तो ये पॉइंट्स हैं अपने पास one comma two comma three, one comma two comma three and three comma two comma minus one. Find equation of set of points these which are equidistance. गलत हो गया यार थोड़ा, सॉरी गलत हो गया, दोबारा से देखो। Find equation of set of points which are equidistant from the points, कौन से हैं ये point, one comma two comma three and three comma two comma minus one, ये पॉइंट्स है। हमने पता करना है, इक्वेशन पता करनी है सेट ऑफ पॉइंट्स की जो इक्विडिस्टेंस है इनसे। देखो ये मान लो कोई पॉइंट है, ठीक है, इसको हम मान लेते हैं पी पॉइंट, इसको मान लेते हैं क्यू पॉइंट, इसको मान लेते हैं आर पॉइंट। ये पी पॉइंट जो है इन पॉइंट से इक्विडिस्टेंट है, यानी इसको हम क्यू मान लें, इसको आर मान लें, तो क्यू वाला point one comma two comma three और आर वाला point three comma two comma minus one, यानी कि ये पी कोई पॉइंट है, इसको एक्स वाई जेड ले लेते हैं। तो ये जो पी पे कोई पॉइंट है एक्स वाई जेड, ये इक्विडिस्टेंस है किससे, इस क्यू से और इस आर से, ठीक है। एक मिनट जी, कैमरा को क्या हुआ, हाँ फोकस नहीं हो रहा, हाँ अभी देखो ये पी पॉइंट है, ये क्यू से और आर से इक्विडिस्टेंट है, यानी कि एक ही सेम डिस्टेंस पे है। क्यू वाले पॉइंट ये हैं और आर वाले पॉइंट ये हैं, और ये जो पी पॉइंट है इन दोनों से सेम दूरी पे है, ठीक है। तो इसको ही हमने करना है। देखो इसमें भी कुछ नहीं करना है, सिर्फ दोनों का आप लोगों ने डिस्टेंस निकाल देना है, तो आप लोगों के पास क्या बन जाएगा। अब यहाँ पे देखो P Q equal to P R होगा, P Q is equal to P R, यही कहना चाह रहा है ये, इक्विडिस्टेंस का मतलब यही हो गया, P Q is equal to P R है यहाँ पे, ये चीज़ है। तो इसी को अब हमने करना है। देखो अभी यहाँ पे P A is equal to P Q is equal to P R है और हमने इसकी इक्वेशन निकालनी है, तो बस कुछ नहीं करना है, दोनों साइड्स पे सेम स्केयरिंग कर दो। कैसे करेंगे वो देखो, यानी कि वही डिस्टेंस फार्मूला लगाओ दोनों तरफ। तो यहाँ पे क्या करेंगे, डिस्टेंस निकालो पहले इन पी क्यू का, डिस्टेंस पी क्यू निकालो आप। डिस्टेंस पी क्यू निकालने के लिए अगर डिस्टेंस पी क्यू निकालना है हमने, है ना, तो P Q is equal to हमें पता है x two minus x one का square plus y two minus y one का square plus Z two minus Z one का स्क्वायर। अब आपको पता है कि पी क्यू जो है इक्वल है पी आर के, यानी कि दोनों का डिस्टेंस भी इक्वल होगा, तो दोनों डिस्टेंस को भी लिख लो, ये लो, इसको भी लिखो। यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, X two minus X one का square plus Y two minus Y one का square plus Z two minus Z one का होल स्क्वायर। ये है अपने पास, ये और ये है ना। तो देखो अब इसमें वैल्यू भरो इस वाले पे, इसको हम एक्स वन या इसको हम मान लेते हैं क्या, एक्स टू माइनस या X, X one Y one Z one मान लो, इसको X two Y two Z two मान लो, ठीक है जी। तो भरो जरा इसको, ये हो जाएगा क्या, अब एक्स टू क्या है अपने पास, एक्स है, तो यहाँ पे आएगा एक्स माइनस वन का whole square plus Y two क्या है, अभी यहाँ पे वाई तो वाई ही है, तो वाई माइनस यहाँ पे अब ये क्या है, वाई माइनस वन टू का है ना, तो वाई माइनस टू का whole square plus Z two क्या है, जेड है, जेड माइनस थ्री का whole square, Z minus three का होल स्क्वायर। ये सारी चीज़ इक्वल है किसके, अब ये इस वाले पे आओ, इस वाले पे, इन दोनों पे, पी बी पे आओ, पी आर पे सॉरी, तो पी आर पे देखो एक्स माइनस क्या थ्री का स्क्वायर, तो यहाँ लिख दो जरा इसको, यहाँ पे क्या आ जाएगा एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर प्लस अब ये बनेगा क्या y माइनस टू का whole square, y minus two का whole square plus z minus minus है ना, माइनस वन है तो प्लस वन हो जाएगा, z माइनस माइनस वन तो प्लस वन का स्क्वायर। अब देखो स्क्वायर और स्क्वायर तो कट जाएगा, दोनों तरफ स्क्वायर स्क्वायर है तो खत्म हो जाएगा। यहाँ बचेगा x माइनस वन का whole square plus y minus two का whole square plus z minus three का whole square is equal to x minus three का whole square plus y minus two का whole square plus z minus one का होल स्क्वायर, यही है। अब देखो यहाँ पे y माइनस टू है और इधर भी y माइनस टू है, यानी कि अगर इसको हम काट दें तो कोई दिक्कत तो नहीं होगी। चलो देख लेते हैं, अगर होती है तो फिर करेंगे। ये काट दिया हमने, बच गया x माइनस वन का स्क्वायर इधर, तो x माइनस वन का स्क्वायर a प्लस बी का स्क्वायर है, तो x का स्क्वायर प्लस वन का square plus two into x into one तो टू एक्स प्लस जेड का स्क्वायर, इस पे a माइनस बी का होल स्क्वायर, जेड का स्क्वायर प्लस थ्री थ्री का थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा, थ्री का square minus two into three Z into three, three two का सिक्स, सिक्स जेड हो जाएगा ये। हाँ, इधर एक्स का square x square plus minus three का स्क्वायर यानी कि प्लस थ्री का स्क्वायर हो जाएगा minus two into x two x into three तो सिक्स एक्स।
प्लस जेड का स्क्वायर प्लस वन का square minus two into z into one, यानी कि टू जेड, ये आ गया। ओके, अब इधर देखो एक्स का square is x square plus one का square one plus two x plus z square plus three three का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर थ्री नाइन हो जाएगा माइनस सिक्स जेड, इधर एक्स का स्क्वायर प्लस थ्री थ्री का nine minus six x plus z square plus one minus two z. अब देखो ये एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट गया। ओके, अब ये इधर जेड स्क्वायर और जेड स्क्वायर कट गया। अब यहाँ पे देखो जरा, इधर बचा two x minus six z और ये प्लस का वन, इन सबको इधर लाओ, ये प्लस नाइन है इधर आके माइनस नाइन, इधर आके माइनस सिक्स प्लस का सिक्स, और ये माइनस टू जेड इधर आके प्लस का two z equal to zero हो जाएगा। ठीक है, तो इसको आगे अगर करें तो इसमें देखो टू एक्स और सिक्स एक्स यानी कि एट एक्स हो जाएगा ये और ये। अभी सिक्स जेड और टू जेड यानी कि माइनस का सिक्स जेड टू का यही हो जाएगा माइनस का फोर जेड। अब ये हो गया, ये हो गया माइनस वन, प्लस वन और माइनस नाइन, ये कितने हो जाएँगे, ये हो जाएगा minus eight is equal to zero. कुछ कॉमन भी दिख रहा होगा अब यहाँ पे आपको, तो देखो यहाँ से आप लोग फोर कॉमन दिख रहा होगा, है ना, यहाँ से फोर कॉमन निकालो, अंदर क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा फोर, टू एक्स यहाँ बच गया, ये बच गया कितना अब इट इज अगर टू एक्स तो ये बच गया माइनस का जेड, ये कितना बच गया माइनस का two is equals to zero. Okay, यानी कि फोर इधर खत्म हो गया, नील हो गया, बच गया two x minus z minus two equal to zero. अब यहाँ से टू एक्स माइनस जेड अगर करते हो तो ये हो जाएगा टू के इक्वल, है ना। तो ये अपने पास वैल्यू आई है two x minus z equals to two. तो this is our required equation, required equation. और हमने यही निकालनी थी कि दो पॉइंट्स के बीच का क्या निकालना था हमने, इक्वेशन, सेट ऑफ इक्वेशन का इक्वेशन निकालनी थी, find equation of set of points which are in points के सेट का इक्वेशन निकालना था। ये हमारे पास रिलेशनशिप आ गया, कह लो whatever you want to say. तो ये अपने पास आ गया four x, sorry two x minus z equal to two आया अपने पास answer. Okay, hope that clear होगा। ओके, अपने पास अब है इस एक्सरसाइज का last question. Okay, now we have the last question of this exercise and the question is in your screen. Find equation of set of points P, the sum of whose distances from A B is equal to 10 units. अब हमने इक्वेशन निकालनी है सेट ऑफ पॉइंट्स की जिसके बीच का डिस्टेंस गिवन है, उनके बीच का सब डिस्टेंस का सम गिवन है। क्या डिस्टेंस का सम गिवन है? तो देखो इसको भी कैसे करना है। Again this is also very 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 easy.
तो देखिए ये अपने पास क्वेश्चन है, find equation of set of points P the sum of whose distance from A four comma zero comma zero and B minus four comma zero comma zero is equal to ten units. देखो ये अपने पास पॉइंट्स हैं, राइट। ये इसको ए लेट करते हैं, इसको बी लेट करते हैं, this is A, this is B, इसको सी कर लो। ए क्या है, four comma zero comma zero और ये minus four comma zero comma zero, ये है अपने पास, ठीक है। और इसको हम करते हैं एक्स वाई और जेड, ठीक है। अब कह रहा है कि इसका और इसका दोनों का जो डिस्टेंस है उसको प्लस करके कितना आ रहा है, टेन यूनिट आ रहा है। तो उसको हम क्या लें, ए सी प्लस बी सी, ये आ रहा है टेन यूनिट्स, ये अपने को गिवन है, गिवन, ठीक है, ये चीज़ गिवन है, ये लिख लिया हमने। तो लेट्स स्टार्ट द क्वेश्चन। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन दोनों का डिस्टेंस निकालो, उसको प्लस करो, इक्वल टू टेन करो, देख लो। तो डिस्टेंस ए सी, ठीक है, plus distance B C is equal to ten unit, ये चीज़ हमने यूज़ करनी। ए सी तो ये देखो यहाँ पे A plus A C plus B C जो है टेन यूनिट है, ये ए है, ये बी है, ए सी है ना, यहाँ पे ये इनको प्लस करते हैं तो ये चीज़ आ रही है हमारे पास। अभी इसको जरा लिखते हैं, ए सी का क्या हो जाएगा, देखो X two minus X one का स्क्वायर, तो ये क्या हो जाएगा एक्स टू, यानी कि इसको सॉरी नहीं लिखा एक्स वाई और जेड, ये यूं हो गया, ओके। अभी इसको लिखो तो ये एक्स माइनस फोर का स्क्वायर हो जाएगा प्लस वाई माइनस जीरो का स्क्वायर हो जाएगा प्लस जेड माइनस जीरो का स्क्वायर हो जाएगा, हम्म, प्लस इसमें आओ एक्स माइनस माइनस फोर तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक्स प्लस फोर का square plus Y minus zero का square plus Z minus zero का स्क्वायर। इसको सबको करते हो तो कितना आ रहा था, टेन यूनिट्स आ रहा था, ठीक है, इतनी चीज़ हो गई अपनी, ओके जी। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्लस में है ना, इसको उधर ले जाते हैं, एक को उधर ले जाना, एक इधर रहेगा, एक्स माइनस फोर का square plus Y minus zero Y square लिख लेते हैं, जेड माइनस जीरो जेड का स्क्वायर। अब इधर साइड में ये टेन यूनिट था, टेन, अब ये इधर प्लस में इधर आके इक्वल टू पार करेगा तो माइनस हो जाएगा, यानी कि एक्स प्लस फोर का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर, क्योंकि Y minus zero Y square Z minus zero Z का स्क्वायर, बस ये हो गया। अब हमने करनी है स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, क्या करनी है, स्क्वायरिंग करनी है बोथ साइड्स। जब स्क्वायरिंग बोथ साइड करोगे तो देखो ये बन जाएगा एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर प्लस जेड का स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या होगा, देखो ये और ये दो चीज़ का ए अब यहाँ पे ये तो अपना सिंपल हो गया, बट यहाँ पे क्या होगा, A minus B, A square minus B square, A square minus B square, ये क्या होता है ए प्लस बी और ये क्या होता है ए माइनस बी, ये होता है। इसको लिखो जरा, तो जब इसको आप लोग लिखोगे तो इट विल बिकम हंड्रेड का स्क्वायर इज हंड्रेड, है ना, माइनस ट्वेंटी, ठीक है, हंड्रेड टेन का स्क्वायर इज हंड्रेड, तो यानी कि A plus B A minus B ऐसे लिखना था ना हमने, तो ये A plus B A minus B जब लिखोगे तो ये हंड्रेड हो जाएगा, माइनस ये टेन प्लस टेन ट्वेंटी, तो twenty under root x plus four का होल स्क्वायर, ये सारा एज इट इज रह जाएगा, plus y square plus z square, ठीक है, क्योंकि दो बार मल्टीप्लाई करना ना तो इसको दो बार लिख लेंगे, फिर प्लस एक्स प्लस फोर का square plus y square plus z square, ये बन जाएगा, ठीक है। तो आगे देखो, इसको खोलो, x square plus sixteen plus A plus A minus B का square plus four two eight x plus y square plus z square, तो इधर क्या आ जाएगा, ये सारा ही क्या बन जाएगा अपना हंड्रेड माइनस ट्वेंटी, और ये हो जाएगा, इसको इसकी भी खोल दो bracket, x square plus sixteen plus four two eight x plus y square plus z square plus x square plus sixteen plus eight x plus y square plus z square, ये बन गया अपने पास, ठीक है। अभी उसके बाद में देखो यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा कटिंग वाली चीज़, यहाँ पे सिर्फ यहीं तक रहेगा, ये अंडर रूट यहीं तक है, यहाँ तक, यहाँ तक, इसके आगे नहीं, क्योंकि एक तो विदाउट ब्रैकेट वाली आएगी ना, तभी तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ तक। तो देखो अब ये x square x square sixteen sixteen, ठीक है, और बट यहाँ पे फोर टू का माइनस एट आना था, फोर टू ज़ा माइनस एट आना था, ये माइनस सिक्सटीन कट गया, ये सिक्सटीन कट गया, एट नहीं कटेगा, वाई स्क्वायर कटा, y square z square z square, यानी कि यहाँ बचा माइनस एट एक्स और इधर बचा hundred minus twenty under root x square plus sixteen plus eight x plus y square plus z square. अभी क्या करेंगे आप लोग, इन टर्म्स को जो जिधर जिधर जाता है उसको ले जाओ, इस माइनस वाले को इधर वापस ले आओ। जब इधर लेके आएंगे आप तो ये बन जाएगा क्या, और एट एक्स तो यहाँ भी बचा था, ये तो लिखा ही नहीं, प्लस एट एक्स। हम्म, अब यहाँ पे देखो इसको जब इधर लाओगे तो ये बनेगा क्या, ये माइनस ट्वेंटी इधर के plus twenty under root x square plus sixteen plus eight x plus y square plus z square, और इधर ये क्या था, ये तो था ही प्लस एट एक्स, ये इधर माइनस था, इधर आके ये भी हो गया क्या एट एक्स, साथ में था प्लस का हंड्रेड, तो ये twenty under root x square plus y, y square plus z square plus sixteen plus eight x is equals to हंड्रेड प्लस सिक्सटीन एक्स हो जाएगा, एट और एट सिक्सटीन, सिक्सटीन एक्स ये हो गया। अभी हमने क्या करना है, देखो इसमें कॉमन भी तुम्हें दिख रहा होगा कुछ, twenty under root x square plus y square plus z square plus sixteen plus eight x. तो हम इनमें क्या कॉमन दिख रहा है आप लोग को, फाइव दिख रहा होगा कॉमन, या फोर, फोर, फोर निकालो, फोर कॉमन निकालो, फाइव नहीं फोर, फोर निकालोगे कॉमन तो ये क्या बन जाएगा, फोर इसे ट्वेंटी फाइव बन जाएगा, ये बन जाएगा फोर एक्स, ये फोर इधर आके डिवाइड करेगा फाइव बन जाएगा, तो five under root x square plus y square plus z square plus sixteen plus eight x is equal to, ये तो बन गया twenty five plus four x, ये बन गया। अब हमने फिर से इसको करना है squaring both side, squaring both sides, फिर से इसकी स्क्वेयरिंग कर दो दोनों तरफ। जब इसकी स्क्वेयरिंग करोगे तो ये क्या बनेगा, देखो फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, ये तो ख़त्म हो जाएगा इसका, है ना, ये जब ख़त्म होगा तो ये बन जाएगा आपका क्या, x square plus y square plus z square plus sixteen plus eight x is equal to इसका सिक्स सिक्स ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, यानी हाँ सारा ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, इसको करोगे तो ये बनेगा six twenty five plus four four का sixteen x square plus two hundred x, ये बना। हम्म? अब उसके बाद में देखो ट्वेंटी फाइव को इसको सबसे मल्टीप्लाई करो, twenty five x square plus twenty five y square plus twenty five z का square plus twenty five into sixteen कितना होता है, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो twenty five into sixteen six thirty ऊपर तीस, सिक्स पंद्रह, five one five two one two zero five ten ऊपर वन, दो हज़ार पाँच, तो ये कितना हो गया, फोर हंड्रेड हो गया, तो प्लस फोर हंड्रेड, और इधर वाली साइड में six twenty five plus sixteen x square plus two hundred x, ये बन गया। अब जरा इसको करना है, हमने हेरा फेरी करवानी है, इसको एक साइड में कर लेते हैं, यहाँ पे कर लेते हैं, वही थोड़ा सा ही रह गया है। तो इसको देखो क्या लिखेंगे अब, यहाँ पे था twenty five x square plus twenty five y square plus twenty five, क्या है ट्वेंटी फाइव, हाँ सॉरी यार ये तो आगे ट्वेंटी, इसको एट से भी तो करना पड़ेगा, तो ट्वेंटी फाइव इंटू एट कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव इंटू एट हो गया हमारा, इसको मल्टीप्लाई करो twenty five into eight, eight five forty two, eight five forty zero four eight two sixteen, two hundred आ गया ये। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, टू हंड्रेड साथ में आएगा टू हंड्रेड एक्स। अब यहाँ पे इक्वल टू है, दिख रहा है, हाँ, तो सिक्स ट्वेंटी, अब इसको twenty five x square plus twenty five y square plus twenty five z square plus four hundred और साथ में प्लस टू हंड्रेड एक्स। अब ये सारा इधर आके माइनस हो जाएगा, तो minus six twenty five minus sixteen x square minus two hundred x, देखो ये और ये तो गया, इक्वल टू जीरो करते हैं ना, twenty five x square अब यहाँ पे twenty five x square minus sixteen x square, तो ये कितना हो जाएगा, नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, plus twenty five y square एक ही है तो ट्वेंटी फाइव वाई स्क्वायर रह जाएगा। अभी ट्वेंटी फाइव जेड स्क्वायर है और ये जेड स्क्वायर भी एक है तो ये ट्वेंटी फाइव जेड स्क्वायर रह जाएगा। फिर उसके बाद में माइनस सिक्स ट्वेंटी फाइव है और ये पॉजिटिव है, यानी कि ये बन जाएगा माइनस का six twenty five minus forty two twenty five, यानी कि माइनस का two twenty five equal to zero. तो hence this is our required equation. तो ये हो गई अपनी कौन सी एक्सरसाइज 11.2 फिनिश। तो दूसरा, दूसरी एक्सरसाइज के लिए दूसरा लेक्चर लाऊँगा, ठीक है। इस, इसमें पूरी मैंने 12.2 एक्सरसाइज जो है आपको बता दी है। ओके बाय। लेक्चर अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ शेयर सब्सक्राइब कर देना। Thank you.